नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी चैनल रियल वास्तू विदमेगा में आए शुरू करते हैं आज का पंचांग लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर नए है और अभी तक आपनी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रते दिन पंचांग की जानकार प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे के हमारे द्वारा अप्लोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें आईए शुरू करते हैं आज का पंचांग चे जुलाई दो हजार बाइस शच्टी तिथी सरवार्ट सिधी योग रवी योग बुद्वार का बंचांग जाने शुब मुरत राहुकाल व्रत वैत योहार आज दिनाग है छे जुलाई दो हजार बाइस वार बुद्वार शक सबद उन्री सो चबालिट स्विक्रब सबद दो हजार नियासी कलियू का वर्ष है पांच हजार रिक्रीतु है वर्षा और द्रीकयन है दक्षी नायन आजब्रा मुरित का समी रहेगा सुबे 4 बचकर 21 मिनट से 5 बचकर 6 मिनट तक प्राते संधिया का समी रहेगा सुबे 4 बचकर 43 मिनट से 5 बचकर 50 मिनट तक वीजे मुरित का समी रहेगा दोबेट 2 बचकर 26 मिनट से 3 बचकर 18 मिनट तक गोधुली मुरित का समी रहेगा शाम स्वार्षिद्धी योग का समय रहेगा सुभी 11 बचकर 44 मिनट से 7 जुलाई की सुभे 5 बचकर 50 मिनट तक और रवी योग का समय रहेगा सुभी 5 बचकर 50 मिनट से 10 बचकर 30 मिनट तक आज सूर्योदे का समी रहेगा सुभी पांच बचकर 27 मिनट और सूर्यास्त का समी रहेगा शाम 6 बचकर 44 मिनट आज चंदरोदे का समी रहेगा सुभी 11 बचकर 35 मिनट और चंदरास्त का समी रहेगा रात 11 बचकर 57 मिनट आज सूर्य रहेंगे मिथुन राशी में और आज की चंद्र राशी है कन्या, आज पूरा दिन और रात चंद्रमा कन्या राशी में रहेंगे, आज की दिधी है शुकल पक्ष सप्तमी, जो शाम साथ पचकर 48 मिनट तक रहेगी, उसके उपरांथ शुकल पक्ष अश्टमी दिधी आरंभ हो जाएगी, आज का नक्षत्र है उत्तर शाम साथ पचकर 49 मिनट तक रहेगा, उसके उपरांथ विश्टी करण आरंभ हो जाएगा, आज का योग है वरियान, जो सुभी 11 बचकर 42 मिनट तक रहेगा, उसके उपरांथ परीग योग आरंभ हो जाएगा, आज का पक्ष अशुकल पक्ष और दिशाशूल है उत्तर, इसलिए उत्तर की आत्रा पर जाने से पहले घर सेत्य लद्वा धनिया खा कर निकले। इसलिए अमगंड का समी रहेगा सुबह 10 बचकर 51 मिनट से 12 बचकर 31 मिनट तक और धूर मूरित का समी रहेगा तो पर 12 बचकर 4 मिनट से 12 बचकर 58 मिनट तक आज की व्रत व्यत योहार में हिंदू पज्जान के नुसाराज कोई भी प्रमुव्रत यत योहार नहीं है। ये थी जानकारी आज की पंचान की हमारे सातन तक बनी रहने के लिए आपका धन्यवाद।